Students welcome to my YouTube channel. ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 5.1 से है एपी। क्वेश्चन वन है कि in which of the following situation does the list of number involve make an arithmetic progression and why. हमें ये कंडीशंस गिवन है और हमें चेक करना है कि इनमें से कौन से कंडीशन एपी बनाती है। पहला केस है taxi fare after each kilometre when the fare is rupees fifteen for first kilometre and rupees eight for each additional kilometre. मतलब ये हो गया कि अगर मैं कोई टैक्सी करता हूँ और मुझे पहले किलोमीटर का जो फर्स्ट किलोमीटर के लिए है, फर्स्ट किलोमीटर के लिए मुझे फिफ्टीन रुपीज़ पे करने पड़ रहे हैं, और अगर मैं सेकंड एक और किलोमीटर टू किलोमीटर चलता हूँ सेकंड किलोमीटर, तो मुझे उसके आठ रुपये एडिशनल देने पड़ेंगे, मीन्स फिफ्टीन प्लस एट, तो मैं टू किलोमीटर चढ़ने के ट्वेंटी थ्री रुपीज़ पे करूँगा। और अगर मैं थ्री किलोमीटर चलता हूँ तो थ्री किलोमीटर में मुझे और आठ रुपये, मीन्स उसने कहा कि हर किलोमीटर के लिए आठ रुपये पे करने पड़ेंगे, twenty three plus eight equals to thirty one. तो अगर इसमें आप देखें तो ये जो फिफ्टीन है वो ए वन है, फर्स्ट टर्म है, ट्वेंटी थ्री ए टू है, और जो थर्टी वन है वो ए थ्री है। तो अगर मैं इसको ए पी की फॉर्म में लिखूं तो A one fifteen, A two twenty three और A three thirty one and so on. अब चेक करना है कि क्या ये एपी बन रही है, तो अगर देखें दोनों का जो डिफरेंस है वो एट एट आ रहा है, इसका भी डिफरेंस और इसका भी डिफरेंस एट है। तो एपी में क्या होता है, कॉमन डिफरेंस सेम आता है, तो इसलिए ये जो कंडीशन है वो एपी बन रही है। अब हम सेकंड कंडीशन पे आते हैं। सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट है the amount of air present in a cylinder when a vacuum pump removes one fourth of the air remaining in the cylinder at the same time. तो इसमें कंडीशन ये है कि जो वैक्यूम पंप है वो one by fourth of the remaining, जो भी रिमेनिंग बचेगा उसका वन बाई फोर्थ को रिमूव कर देगा। तो इस कंडीशन से जो हमारे पास टर्म्स आएंगी हमें पता करना है क्या वो एपी बना रही है या नहीं बना रही है। तो हम यहाँ पे अज्यूम कर लेते हैं कि जो वॉल्यूम है, बिगिनिंग में जो वॉल्यूम है वो आपके पास हो गया x, इसको आप वन भी सपोज करते हो, x भी सपोज कर सकते हो। अब जो वॉल्यूम रिमूव किया जाएगा वो रिमूव किया जाएगा one by four of x, जो वन बाई वैक्यूम पंप जो है वो वन बाई फोर्थ रिमूव कर देगा। तो रिमेनिंग जो वॉल्यूम आएगा वो क्या है, x minus one by four x. अगर आप इसका एलसीएम ले लेते हो तो एलसीएम लेने के बाद हमारे पास एलसीएम फोर हो गया, फोर एक्स माइनस एक्स, तो ये हो जाएगा थ्री बाई फोर एक्स, ये रिमेनिंग है। अब उसने कहा है कि इस रिमेनिंग का भी वो वन बाई फोर्थ और अब ये होगी पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन है ये जो रिमेनिंग आया इसका भी वो वन बाई फोर और रिमूव कर देगा। मीन सेकेंड कंडीशन में जो वॉल्यूम रिमूव होगा, volume removed equals to one by four of three by four x.
तो हो जाएगा थ्री बाई सिक्सटीन एक्स। तो रिमेनिंग क्या रह गया सेकेंड कंडीशन में? अब हमारे पास था थ्री बाई फोर जो हमारे पास सेकेंड कंडीशन में बचा था, उसमें से भी हमने थ्री बाई सिक्सटीन एक्स जो है वो रिमूव कर दिया। तो हमारे पास जो वॉल्यूम बचेगा सिक्सटीन एलसीएम हो गया, twelve x minus three x हो गया नाइन बाई सिक्सटीन एक्स। अब ये तीन कंडीशंस हमारे पास आ गई। अब मैं पहली जो कंडीशन है इसको मैं फर्स्ट टर्म ले लेता हूँ ए वन, सेकेंड कंडीशन को मैं सेकंड ए टू, और जो नाइन, नाइन बाई सिक्सटीन इसको मैं ए थ्री लिख लेता हूँ। तो मैं अगर ए पी की फॉर्म में लिखूँ x, then three by four x और ये हो जाएगा नाइन बाई सिक्सटीन एक्स। तो इसमें जो कॉमन डिफरेंस है, अगर आप इन दोनों, इन सब का डिफरेंस लेंगे तो डिफरेंस वो बराबर नहीं आएगा। ये हो गया three by four x minus x, LCM ले लिया इसका, तो ये मेरे पास हो जाएगा four, three x minus four x, ये मेरे पास आएगा minus x upon four. Difference आ गया इन दोनों के बीच में। और अगर मैं इन दोनों के बीच में डिफरेंस लूँ, nine by sixteen x minus three by four x, तो डिफरेंस जो मेरे पास आएगा सिक्सटीन एलसीएम हो गया nine x minus twelve x, तो हो जाएगा minus three by sixteen x. तो ये हो गया, ये आएगा माइनस एक्स बाई फोर और ये हो जाएगा minus three by sixteen x. तो अगर आप देख रहे हैं तो ये डिफरेंस सेम नहीं है, तो इसलिए ये जो सेकंड कंडीशन है वो एपी नहीं है। अब थर्ड पार्ट चेक करते हैं। The cost of digging a well after every metre of digging when it cost rupees one hundred fifty for first metre, means first metre के लिए अगर वन मीटर, अगर वन मीटर हमें डिग करना है तो उसके हमें पे करना है वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, और अगर हमें ज़्यादा पे करना है तो सब्सिक्वेंट मीटर पे फिफ्टी रुपीज़ एडिशनल हमें देने पड़ेंगे। अगर हमें टू मीटर इसको डिग करना है तो उसके लिए फिफ्टी रुपीज़ और हमें पे करने पड़ेंगे। वन फिफ्टी तो रहेगा ही रहेगा, फिफ्टी और हो गया तो मीन्स टोटल टू हंड्रेड रुपीज़। और अगर हमें इसको थ्री मीटर डिग करना है और एक मीटर जाना है आगे तो हमें टू हंड्रेड में और फिफ्टी ऐड करना पड़ेगा, तो हमें पे करना पड़ेगा टू हंड्रेड फिफ्टी। क्योंकि देखिए एक मीटर के लिए तो वन फिफ्टी रहेगा रहेगा, उसके बाद हर सब्सिक्वेंट मीटर के लिए फिफ्टी रुपीज़ ऐड हो रहा है। तो ये हमारी फर्स्ट टर्म हो गई, ये सेकंड टर्म हो गई और ये हमारी थर्ड टर्म हो गई। तो अगर हम इसको एपी में लिखें तो फर्स्ट टर्म है हमारे पास वन फिफ्टी, टू हंड्रेड और टू हंड्रेड फिफ्टी और सो ऑन चलता जाएगा। तो जो डिफरेंस आ रहा है इनके बीच में वो फिफ्टी फिफ्टी का डिफरेंस आ रहा है। अब क्योंकि जो डी है कॉमन डिफरेंस है वो सेम है, इसलिए ये जो कंडीशन है वो एपी की कंडीशन मीन्स ये एपी बनाएगी।
लास्ट पार्ट है इस क्वेश्चन का। Amount of money in an account every year when rupees ten thousand is deposited at compound interest of eight percent per annum. Ten thousand जो डिपॉजिट किया जा रहा है compound interest है eight year eight percent per annum. Check करना है कि ये जो कंडीशन है ये एपी बना रहा है कि नहीं बना रहा है। हम इसको चेक करते हैं। यहाँ पे जो अमाउंट है कितना डिपॉजिट किया गया, मीन्स अगर हम इसको लिखें अमाउंट जो हमने डिपॉजिट किया, या इसको आप प्रिंसिपल भी लिख सकते हैं, ये है टेन थाउजेंड और एट परसेंट पर एनम के जो रेट है वो टेन परसेंट पर एनम है, तो जो इंटरेस्ट इसको मिलेगा वो होगा एट परसेंट ऑफ ten thousand, eight percent of ten thousand जो आएगा रुपीज़ एट हंड्रेड। मीन्स एक साल के बाद जो अमाउंट बनेगा, अमाउंट आफ्टर वन ईयर, वो बन जाएगा प्रिंसिपल प्लस सिंपल इंटरेस्ट, तो ये गया one zero eight zero zero, ten thousand eight hundred हमारे पास अमाउंट आएगा फर्स्ट ईयर, एक एक साल के बाद। अब दूसरे साल के लिए क्योंकि compound interest है तो दूसरे साल के लिए जो प्रिंसिपल है वो ये बन जाएगा। तो अगर आप इसके ऊपर देखें तो इसके ऊपर जो इंटरेस्ट बनता है एट परसेंट के हिसाब से वो बन जाएगा एट हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज़। तो जो अमाउंट बनेगा हमारे पास फॉर सेकेंड ईयर वो बन जाएगा ten thousand eight hundred plus eight hundred sixty four और ये बनेगा फोर सिक्स सिक्स वन वन, ये बन जाएगा। तो ये हमारे पास, अगर ये हमारे पास है फर्स्ट टर्म और ये हमारे पास है सेकंड टर्म और ये हमारे पास है थर्ड टर्म। तो अगर हम एपीस में बनाते हैं तो टेन थाउजेंड फर्स्ट टर्म होगी, ten thousand eight hundred second term होगी और eleven thousand eight six hundred sixty four third term होगी, सो ऑन। तो इनका अगर हम डिफरेंस देखें तो पहले का जो डिफरेंस है वो एट हंड्रेड का है और दूसरे का जो डिफरेंस है वो एट हंड्रेड सिक्सटी फोर है। तो ऐसे डिफरेंस बढ़ता जाएगा क्योंकि इसमें जो कॉमन डिफरेंस है वो बराबर नहीं है, इसलिए ये कंडीशन एपी की नहीं है। तो हमने देखा कि किस तरह से हम एपी की कंडीशन फाइंड कर रहे हैं, उसके लिए जो कॉमन डिफरेंस है वो सब में सेम आना चाहिए। Thank you.